सवाल ये है कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करने का आपका मकसद क्या है, किस वजह से आपने आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है?
हाल ही मैं बिदरी कॉलोनी गई थी, मैं वहाँ से आर्टिज़न से मिली हूँ, फ़नकारों से मिली हूँ, उनकी हालत बहुत ही ख़राब है। हैरत होती है कि अभी रशीद कादरी भाई को जो पद्मश्री अवार्ड मिला है, जबकि वहाँ पे खाली जो है उनकी तारीफ़ की गई, फ़न की कदर नहीं की गई, फ़न के बारे में कुछ नहीं बोला गया। जो उनको पद्मश्री अवार्ड मिला है, क्या उससे उनका पेट भर सकता है या बाकी फ़नकार हैं उनका पेट भरा जा सकता है? जिस
शाह रशीद कादरी का एक बड़ा बयान है मैडम, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से बात करते हुए कहा कि कांग्रेस के दौर में उन्हें ये अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी ने जो उनका ख्याल रखा है, इसका कारण क्या है? कांग्रेस इस काम को करने में क्यों पीछे रह गई?
मैं bidar कर्नाटक से हूँ। कांग्रेस पीरियड में मैं 5 साल तक अप्लाई करा, नहीं हुआ। उसके बाद मैं खामोश बैठ गया कि बीजेपी गवर्नमेंट है, ये हमको नहीं देती। मगर आप मेरा ख्याल गलत साबित करके मेरे को सुने हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
मंच पे जाते वक्त उन्होंने किसी से हाथ नहीं मिलाया, सबको सलाम की और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी से हाथ मिलाया। क्यों? या भाजपा वाले जो है मेरे फ़न को पहचानेंगे, मेरे को अवार्ड देंगे, कांग्रेस वाले ऐसा नहीं किए। और भाजपा वाले जो हैं इसमें बहुत ही बड़े कलाकार हैं हर चीज़ को मैनिपुलेट करने में। नरेंद्र मोदी मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं है, मुसलमानों की इज़्ज़त अफजाई हो रही है, मुसलमानों को अवार्ड मिल रहा है। मुसलमानों को कितनी बार जो है अज़ियतें दी गई, क्या हिंदुस्तान के मुसलमान को और ख़ास तौर पे bidar के मुसलमानों को वो याद नहीं है?
शाह रशीद अहमद कादरी जो है कर्नाटका से आते हैं, तो एक तरफ उनको आप जैसा कह रहे हैं कि मुसलमानों को करीब करने के लिए उनको अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है कि 2B के तहत उनका रिजर्वेशन रद्द किया जाता है, ये किस तरह की सियासी चाल है, इस पर क्या कहना चाहती है?
एक तरफ से यहाँ इज़्ज़त अफजाई हो रही है, दूसरी तरफ से उनका हक छीना जा रहा है। ये जो 4% रिजर्वेशन छीना गया, इससे कई बच्चे जो हैं ना इंजीनियर बन सकते हैं, ना डॉक्टर बन सकते हैं, अपने पैरों पे खड़े नहीं हो सकते।
पिछली बार bidar में एक सभा में प्रधानमंत्री मोदी ने खुद ये कहा था कि इस जो है बिदरी क्राफ्ट को इंटरनेशनल लेवल पर इसकी मार्केटिंग की जाएगी, इसको प्रमोट किया जाएगा, लेकिन इस चीज़ को उन्होंने प्रमोट नहीं किया अभी तक, इसके बारे में कुछ किया नहीं। फिर उसी फनकार को बुलाकर वो अवार्ड से सम्मानित करते हैं।
आपको तो पता है वो जुमलेबाज सरकार है, वो जब देखो तब जुमले बोलती है, अवाम के जज्बात के साथ खेलती है। उन्होंने आज तक कौन सा वादा पूरा किया है? क्या किसी के अकाउंट में काला धन आया? क्या किसी को नौकरी मिली है? 40% की सरकार है, ये अपना कोई भी वादा पूरा नहीं करती।
अगर 2024 के चुनाव के बाद भारत में अगर आपकी सरकार आती है कांग्रेस की, तो क्या ये इस इंडस्ट्रीज़ को जो है इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट किया जाएगा?
हाँ, क्यों नहीं किया जाएगा।
आपने क्या ऐसा महसूस किया कि ये कला Bidar में दम तोड़ रही है? और इस
सिर्फ रशीद भाई की वाहवाही हुई है, जबकि ये खाली रशीद भाई का काम नहीं है, ये वन मैन शो नहीं है, it's a team effort.
पिछले सालों में 2014 से अब तक ऐसे कई कांग्रेस पार्टी के लीडर्स पार्टी छोड़कर बीजेपी में चले गए, कोई दूसरी पार्टी में चले गए, जैसे गुलाम नबी आज़ाद है, कपिल सिब्बल है, आपके जैसे एक माइनॉरिटी की मिनिस्टर थी नजमा अब्दुल्ला, वो कांग्रेस की माइनॉरिटी मिनिस्टर रहने के बावजूद फिर 14 में वो बीजेपी ज्वाइन करती है।
हाँ भाई, किस्सा कुर्सी का।
हर जगह हिस्सा कुर्सी का, ये तो आप कह रहे हैं मैडम, लेकिन उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया है तो सभी लोगों का ये कहना है कि कांग्रेस में जो है हमारी वैल्यू नहीं है, एक ही आदमी जो है कांग्रेस चलाता है, गांधी परिवार के आगे सभी को खड़ा रहना होता है, इसी वजह से वो कांग्रेस छोड़ रहे हैं, ऐसे उनके स्टेटमेंट्स।
भाई देख,
अभी मैम जो कांग्रेस के मुखिया है मल्लिकार्जुन खड़गे जी, इसी रीजन से वो आते हैं, तो क्या उनके अध्यक्ष बनने के बाद कुछ बदलाव आएगा कांग्रेस में? क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे जी के कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बनते ही गुजरात और हिमाचल प्रदेश के चुनाव हुए। गुजरात में भारी बहुमत से बीजेपी जीत जाती है, हिमाचल में कांग्रेस आ जाती है, गुजरात में वो सत्ता लेती है, तो इसका क्या असर होगा फिर कर्नाटका के चुनाव में? खड़गे जी का क्या रोल रहेगा? क्या कांग्रेस यहाँ पर आएगी?
कांग्रेस इंशाल्लाह यहाँ पे सिंगल हैंडेडली आएगी।
जी, तो सवाल ये है कि ये Press Conference आयोजित करने का आपका मकसद क्या है, किस वजह से आपने आज ये Press Conference बुलाई है?
मैंने ये press conference Bidri art and craft के लिए बुलाई है, जो यहाँ का बिदरी क्राफ्ट है, जो एक 600 साल पुराना क्राफ्ट है और पूरी दुनिया भर में ये क्राफ्ट मशहूर है। लेकिन अब ऐसे हालात हो गए हैं कि ये क्राफ्ट जो है आहिस्ता आहिस्ता मर रहा है, ख़त्म हो जा रहा है। विद इन 5 इयर्स आप देखेंगे, अभी जो आर्टिजन्स यहाँ पे हैं वो 70 से 75 हैं। विद इन 5 इयर्स जो हैं यही आर्टिजन्स एक 20 से 25 रहेंगे, क्योंकि जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व हैं वो सदियों से करते आ रहे हैं और न्यू जनरेशन इसमें इन्वॉल्व नहीं है। नई जनरेशन कोई ऑटो ड्राइवर्स हैं, कोई छोटा मोटा कारोबार कर रहे हैं, इस क्राफ्ट की ओर तवज्जो नहीं दे रहे हैं। हाल ही मैं बिदरी कॉलोनी गई थी, मैं वहाँ से आर्टिजन से मिली हूँ, फ़नकारों से मिली हूँ, उनकी हालत बहुत ही ख़राब है। इनफैक्ट मेरे को तो हैरत होती है कि अभी रशीद कादरी भाई को जो पद्मश्री अवार्ड मिला है, जबकि वहाँ पे खाली जो है उनकी तारीफ़ की गई, फ़न की कदर नहीं की गई, फ़न के बारे में कुछ नहीं बोला गया। जो उनको पद्मश्री अवार्ड मिला है, क्या उससे उनका पेट भर सकता है या बाकी फ़नकार हैं उनका पेट भरा जा सकता है? जिस हालात से वो लोग गुज़र रहे हैं, उनका जीना मुश्किल है फ़नकारों का। मेरा सवाल खाली भाजपा गवर्नमेंट से नहीं है, जो कोई भी गवर्नमेंट आती है वो ज़रा फ़नकारों के बारे में सोचे, इस फ़न के बारे में सोचे, इसको कैसे रिवाइव किया जा सकता है, इसको कैसे फिर से दोबारा ज़िंदा किया जा सकता है और इसको कैसे ज़िंदा रखा जा सकता है।
शाह रशीद कादरी का एक बड़ा बयान है मैडम, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी से बात करते हुए कहा कि कांग्रेस के दौर में उन्हें ये अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने जो उनका ख्याल रखा है, इसका कारण क्या है? कांग्रेस इस काम को करने में क्यों पीछे रह गई?
कांग्रेस किसी भी काम में पीछे नहीं रहती। आपने उनका अगर मेरे ख्याल से पूरे हिंदुस्तान ने क्या पूरे इंटरनेशनल मीडिया ने भी ये दिखाया होगा, क्योंकि आज पूरे दिन जो है इसी की चर्चा चल रही थी। मंच पे जाते वक्त उन्होंने किसी से हाथ नहीं मिलाया, सबको सलाम की और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी से हाथ मिलाया। क्यों? और फिर नरेंद्र मोदी जी को बोला कि मुझे वहम गुमान नहीं था कि आप जो है या भाजपा वाले जो है मेरे फ़न को पहचानेंगे, मेरे को अवार्ड देंगे। कांग्रेस वाले ऐसा नहीं किए। कांग्रेस वाले हमेशा जो है स्पोर्ट्समैन्स के साथ, फ़नकारों के साथ, फ़न के साथ रहे हैं और उनका फिर ऐसा बयान देना, कर्नाटक में इलेक्शन मूवमेंट है, ये सब मैनिपुलेटेड है भाई। और भाजपा वाले जो हैं इसमें बहुत ही बड़े कलाकार हैं हर चीज़ को मैनिपुलेट करने में, अपनी वाहवाही बटोरने में। अब रशीद भाई को अवार्ड देने का क्या मकसद कि मुसलमानों को करीब करेंगे कि भाई देखो नरेंद्र मोदी मुसलमानों के ख़िलाफ़ नहीं है, मुसलमानों की इज़्ज़त अफजाई हो रही है, मुसलमानों को अवार्ड मिल रहा है। क्या हिंदुस्तान के मुसलमानों को ट्रिपल तलाक याद नहीं है? क्या हिंदुस्तान के मुसलमानों को गौरक्षक का याद नहीं है? क्या हिंदुस्तान के मुसलमानों को लव जिहाद याद नहीं है? हाल ही में जो राजस्थान में दो लड़कों को मारा गया, क्या हिंदुस्तान के मुसलमानों को वो याद नहीं है? हाल ही में भी कर्नाटक में एक बच्चे को मारा गया गोश्त के नाम पे या पर्दे के नाम पे। मुसलमानों को कितनी बार जो है अजियतें दी गई, क्या हिंदुस्तान के मुसलमान को और ख़ास तौर पे bidar के मुसलमानों को वो याद नहीं है?
शाह रशीद अहमद कादरी जो है कर्नाटका से आते हैं, तो एक तरफ उनको आप जैसा कह रहे हैं कि मुसलमानों को करीब करने के लिए उनको अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है, और दूसरी तरफ कैबिनेट ये फैसला लेती है कर्नाटका की कि 2B के तहत उनका रिजर्वेशन रद्द किया जाता है। ये किस तरह की सियासी चाल है, इस पर क्या कहना चाहती हैं?
अब देखिए आप, एक तरफ से यहाँ इज़्ज़त अफजाई हो रही है, दूसरी तरफ से उनका हक छीना जा रहा है जिस हक के वो मुस्तहिक हैं। 4% रिजर्वेशन से क्या है, यही बिदरी आर्टिस्ट जो हैं इनके बच्चे कल को इंजीनियर और डॉक्टर बन सकते हैं, जो उनका बुनियादी हक है, राइट टू एजुकेशन। हिंदुस्तान के मुताबिक, आइन के मुताबिक राइट टू एजुकेशन हर किसी के पास है। और ये जो 4% रिजर्वेशन छीना गया, इससे कई बच्चे जो हैं ना इंजीनियर बन सकते हैं, ना डॉक्टर बन सकते हैं, अपने पैरों पे खड़े नहीं हो सकते। तो उनसे उनका जो है बुनियादी हक छीना गया है। तो आप देख सकते हैं कि एक ही सरकार जो है वो किस तरह के पेंतरे फेंक रही है। एक तरफ से मुसलमान फनकार की जो है इज़्ज़त अफजाई हो रही है, फ़न की नहीं हो रही है। जो फ़न 600 साल पुराना है, जो फ़न मर रहा है, आने वाले वक्त में बिल्कुल ही फ़न ख़त्म हो जाएगा। और अगर हम देखेंगे बाहर के मुमालिकों से कोई भी अगर बड़े लोग आते हैं, बड़े कायद आते हैं, तो उनको इसी फ़न से जो है तोहफ़े दिए जाते हैं, इसी फ़न के, बिदरी फ़न के तोहफ़े दिए जाते हैं। और वही फ़न मर रहा है, आप उसको रिवाइव करने के लिए, ज़िंदा रखने के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। आप यहाँ से एक मुसलमान फ़नकार को जो है पद्मश्री दे रहे हैं, उसकी इज़्ज़त अफजाई कर रहे हैं, लेकिन फ़न के बारे में आप एक अल्फाज नहीं बोल रहे हैं। और दूसरी तरफ आप उन्हीं मुसलमान भाइयों का हक छीन रहे हैं जो उनका बुनियादी हक है, राइट टू एजुकेशन। आप उनको महरूम कर रहे हैं उससे। अब ये कहाँ लिखा हुआ है कि फ़नकार का बेटा फ़नकार ही बनेगा? उसका भी हक है इंजीनियर या डॉक्टर बनना, बड़ा इंसान बनना, लेकिन आप उससे वो हक छीन रहे हैं।
पिछली बार bidar में एक सभा में प्रधानमंत्री मोदी ने खुद ये कहा था कि इस जो है बिदरी क्राफ्ट को इंटरनेशनल लेवल पर इसकी मार्केटिंग की जाएगी, इसको प्रमोट किया जाएगा, लेकिन इस चीज़ को उन्होंने प्रमोट नहीं किया अभी तक, इसके बारे में कुछ किया नहीं। फिर उसी फनकार को बुलाकर वो अवार्ड से सम्मानित करते हैं।
इलेक्शन मूवमेंट में उनको दिया जा रहा है, मुसलमानों को खुश किया जा रहा है।
जी
आपको तो पता है वो जुमलेबाज सरकार है, वो जब देखो तब जुमले बोलती है, अवाम के जज्बात के साथ खेलती है। उन्होंने आज तक कौन सा वादा पूरा किया है? क्या किसी के अकाउंट में काला धन आया? क्या किसी को नौकरी मिली? तो ये जुमले भरी सरकार है, 40 टके की सरकार है, ये अपना कोई भी वादा पूरा नहीं करती।
जी। अगर 2024 के चुनाव के बाद भारत में अगर आपकी सरकार आती है कांग्रेस की, तो क्या ये इस इंडस्ट्रीज़ को जो है इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट किया जाएगा?
हाँ, क्यों नहीं किया जाएगा भाई?
जी।
हम लोग तो कहते हैं हम आम आदमी की सरकार है, जनता की सरकार है, गरीबों की, किसानों की सरकार है। हम ज़रूर जो है इसमें हमारी तरफ से कोशिश करेंगे कि ये जो फ़न है ये इंटरनेशनल लेवल तक पहुँचे और जितने भी फ़नकार हैं उनको राहत मिले।
बिदरी क्राफ्ट में मैम bidar में शाह रशीद कादरी जैसे और कई सैकड़ों फनकार छुपे हुए हैं। आपने खुद कहा है कि आपने वहाँ पर जाकर दौरा किया है। आपने क्या ऐसा महसूस किया कि ये कला bidar में दम तोड़ रही है और इसको आगे बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए और इसके क्या रीजंस है, मेन रीज़न इसके क्या है, क्यों ये कला दम तोड़ रही है Bidar में?
भाई देखिए, जैसे सिर्फ रशीद भाई की वाहवाही हुई है, जबकि ये खाली रशीद भाई का काम नहीं है, ये वन मैन शो नहीं है, it's a team effort. पहले जो है इसकी मोल्डिंग की जाती है, उसके बाद इसमें डिज़ाइन डाला जाता है, उसके बाद इसमें जो है तराशी की जाती है और उसके बाद इसमें सिल्वर की जो तार है वो लगाई जाती है, उसके बाद Bidar की मिट्टी से जो है इसकी पॉलिशिंग होती है। तो ये एक आदमी का काम नहीं है कि हम किसी एक आदमी की तारीफ़ इसमें करें, ये टीम एफर्ट है। और यहाँ पे जितने भी ये फ़नकार हैं उनको इस मेहनत का मेहनताना नहीं मिल रहा है, उनके लिए जीना मुश्किल हो रहा है। और वैसे भी पहले कोविड की मार थी, पहले तो लोगों को नोटबंदी ने मारा, फिर जीएसटी ने मारा, उसके बाद जो है कोविड ने मारा, अब जो है महंगाई ने मारा, तो अवाम जाएगी कहाँ?
जी जी। दोबारा फिर हम मैं मुद्दे पर आते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। क्या चुनाव करीब आ रहे हैं, इसी वजह से जो है बीजेपी इस तरह के अवार्ड से सम्मानित कर कर समुदाय को अपने करीब करना चाह रही है।
यही है, यही उनका मेन मकसद है कि चुनाव नज़दीक है और एक तबके को जो है अपने करीब करने के लिए, जिनको ऑलरेडी पता है कि ये नफ़रत भरी सरकार है, 40% की सरकार है, जुमलेबाजी सरकार है, भारत को बेचने वाली, भारत को तोड़ने वाली सरकार है, तो वो एक समुदाय को सामने लाने की कोशिश कर रही है।
जी। मुस्लिम समुदाय को जो है अवार्ड से सम्मानित किया जाता है, लेकिन जब चुनाव की बात की जाती है तो उसमें भागीदारी नहीं दी जाती है, किसी मुस्लिम को बीजेपी से टिकट नहीं दिया जाता है, इसकी वजह क्या है?
क्योंकि बीजेपी शुरू से ही एंटी माइनॉरिटी, एंटी मुस्लिम है।
जी।
वो कब चाहेंगे कि मुसलमान जो है आगे बढ़े, तरक्की करे।
अभी मैडम आने वाले चुनाव में जो है कर्नाटका की अगर बात करें तो कांग्रेस भी माइनॉरिटीज़ को वोट हासिल करने के लिए क्या कर रही है, आपके क्या पॉलिसीज है उसके बारे में?
देखिए, खाली माइनॉरिटीज़ के लिए नहीं, कांग्रेस पार्टी ने सबके लिए स्कीम्स निकाली है। फॉर एग्जांपल गृह लक्ष्मी स्कीम जो है महिलाओं के लिए है, जिसमें हर महिला को 2000 रुपये मिलेंगे और उसमें 500 रुपये जो है गैस का सब्सिडी होगा। उसके बाद जो ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 3000 रुपये हैं और डिप्लोमा स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 1500 रुपये है, जिसमें आपको घर के लिए जो है बिजली 200 यूनिट फ्री है और जितने भी सरकारी जॉब्स वैकेंट हैं उनको फिल किया जाएगा और एक 10 लाख तक के लोगों को जो है बिजनेस सेटअप किया जाएगा।
जी।
It's a big effort from Congress party.
पूछ रहे हो?
सच है मैडम।
और ये हकीकत है क्योंकि हमारा जो है गारंटी कार्ड छपा हुआ है जिसमें DK Shivakumar के भी सिग्नेचर्स हैं, सिद्धिरमैया जी के सिग्नेचर्स हैं। हम मोदी जी की तरह हवा में बातें नहीं करते हैं। कांग्रेस का वादा सच्चा वादा, पक्का वादा होता है। उसकी एक एग्जाम्पल है, मध्य प्रदेश में जब इलेक्शन थे वहाँ कहा गया था कि हम इलेक्शन में जीतते वक्त ही जो है किसानों का कर्जा माफ़ करेंगे, और वो करे भी।
पिछले सालों में 2014 से अब तक ऐसे कई कांग्रेस पार्टी के लीडर्स पार्टी छोड़कर बीजेपी में चले गए, कोई दूसरी पार्टी में चले गए, जैसे गुलाम नबी आज़ाद है, कपिल सिब्बल है, आपके जैसे एक माइनॉरिटी की मिनिस्टर थी नजमा अब्दुल्ला, वो कांग्रेस की माइनॉरिटी मिनिस्टर रहने के बावजूद फिर 14 में वो बीजेपी ज्वाइन करती है।
हाँ भाई, किस्सा कुर्सी का।
हर जगह हिस्सा कुर्सी का, ये तो आप कह रहे हैं मैडम, लेकिन उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया है, सभी लोगों का ये कहना है कि कांग्रेस में जो है हमारी वैल्यू नहीं है, एक ही आदमी जो है कांग्रेस चलाता है, गांधी परिवार के आगे सभी को खड़ा रहना होता है, इसी वजह से वो कांग्रेस छोड़ रहे हैं, ऐसे उनके स्टेटमेंट्स।
भाई देखिए, तब की कांग्रेस में और अब की कांग्रेस में बहुत फ़र्क है। अब की कांग्रेस में आपको युवा नेता मिला है जो पूरे भारत देश को लेके चल रहा है, जिसने पूरे भारत देश को जोड़ा है। अगर माइनॉरिटीज़ को अहमियत नहीं दी गई होती तो मिनिस्ट्री पद पे कैसे पहुंचे होते।
जी
गुलाम नबी आज़ाद को इतने ऊंचे पद पे बिठाया गया, उनकी इज्जत अफजाई की गई, एक से एक डिग्नेटरी पद पे उनको बिठाया गया, लेकिन उन्होंने उसी कांग्रेस पार्टी से नमक हरामी की है।
जी
गुलाम नबी आज़ाद की पहचान कांग्रेस पार्टी ने करवाई, इस मुकाम तक उनको कांग्रेस पार्टी ने पहुंचाया। कांग्रेस पार्टी का नमक खा के उन्होंने उसी थाली को छेदा है।
जी।
मैं आपको कह रही हूँ, मैंने शायद कल भी कहा था कि गुलाम नबी आज़ाद जी को अगर उनके गांव से चुनाव लड़ाया जाए काउंसलर का, वो जीत नहीं पाएंगे, क्योंकि उनके पीछे कांग्रेस का हाथ था, एक मजबूत हाथ था।
अभी मैम जो कांग्रेस के मुखिया है मल्लिकार्जुन खड़गे जी, इसी रीजन से वो आते हैं, तो क्या उनके अध्यक्ष बनने के बाद कुछ बदलाव आएगा कांग्रेस में? क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे जी के कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट बनते ही गुजरात और हिमाचल प्रदेश के चुनाव हुए। गुजरात में भारी बहुमत से बीजेपी जीत जाती है, हिमाचल में कांग्रेस आ जाती है, गुजरात में वो सत्ता लेती है, तो इसका क्या असर होगा फिर कर्नाटका के चुनाव में? खड़गे जी का क्या रोल रहेगा? क्या कांग्रेस यहाँ पर आएगी?
कांग्रेस इंशाल्लाह यहाँ पे सिंगल हैंडेडली आएगी।
जी।
कांग्रेस की यहाँ पे अच्छे तादाद में बहुमत होगी और इंशाल्लाह हम सिंगल हैंडेडली यहाँ पे सरकार बनाएंगे।